Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का डेली का चार्ट लगा हुआ है और प्राइस आज यहाँ पर अच्छे से गैप अप ओपन हुआ, देन हमने यहाँ पर एक डाउनफॉल देखा। अगर आप देखोगे प्राइस यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी रेड कैंडल बना रहा है, एक रेड बड़ी वाली रेड कैंडल बना रहा है और यहाँ पर से आपको लग रहा होगा कि मार्केट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, कुछ क्लियरिटी नहीं मिल रही है। मैं आपको कुछ सिंपल लेवल्स बताने वाला हूँ, उस लेवल पे बेसिस पे हम बहुत ही अच्छे ट्रेड्स ले सकते हैं। अगर आप देखोगे ये हमारा प्रीवियस स्विंग हाई है डेली टाइम फ्रेम वाला, ये वाला प्राइस तो इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब प्राइस बुलिश है। जब प्राइस इस स्विंग हाई को डाउन साइड में क्रॉस करेगा तब ही हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। और अगर आप देखोगे एक ट्रेंड लाइन के बारे में हमने यहाँ पर बात की हुई थी, अगर हम थोड़ा सा 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप सिंपली देख सकते हो कि ये वाली वो ट्रेंड लाइन है। प्राइस जब भी इससे दूर जा रहा है प्राइस एक पुल बैक ले रहा है और अभी भी आप देखोगे प्राइस अभी इसके आसपास ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब प्राइस अपने फेयर लेवल पे, मतलब हम कह सकते हैं कि निफ्टी का फेयर प्राइस क्या है, जब भी ट्रेंड लाइन के आसपास ये प्राइस आ रही है निफ्टी अपने फेयर प्राइस पे ट्रेड कर रही है। तो उसी तरीके से हमने कुछ ट्रेड सेटअप्स कल यहाँ पर डिस्कस किए हुए थे। हमने सिंपल क्या डिस्कस किया था, ये वाला एक मार्केट प्रोफाइल का लेवल आपके साथ में शेयर किया था जिसका लेवल है 18,237। सिंपल हमने क्या बोला था, मार्केट तो यहाँ पर गैप अप ओपन होने ही वाला था। सिंपल मैंने बोला था कि अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो कोई भी पुल बैक देखकर इस वाले लेवल पे अगर मार्केट आता है तो यहाँ पर अगर कोई अच्छा हैमर कैंडल या फिर बुलिश कैंडल बनता है तो यहाँ पर से बहुत ही अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स लिए जा सकते हैं। बट अगर आप देखोगे यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मार्केट यहाँ पर गिरता रहा, यहाँ पर मार्केट ने ब्रेकडाउन किया, हमारे लेवल को रीटेस्ट भी किया, देन मार्केट यहाँ पर नीचे आया और अभी अपने इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन पे ट्रेड कर रहा है। अभी अगर मुझे लॉन्ग के ट्रेड्स लेने होंगे तो मैं आपको सिंपल बताना चाहूंगा कि जो ये हमारा मार्केट प्रोफाइल का लेवल है 18,237 का लेवल है, इसके ऊपर ही मैं लॉन्ग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा, अदरवाइज मैं यहाँ पर लॉन्ग नहीं जाना चाहूंगा। इसके बीच में यहाँ पर वोलेटिलिटी हो सकती है, मैं यहाँ पर ट्रेड करना थोड़ा सा अवॉइड करूंगा। बट अगर मार्केट हमारे 18,100 के लेवल के नीचे आ जाता है, जो कि हमारा डेली टाइम फ्रेम वाला स्विंग हाई का लेवल है, तो इसके नीचे मैं बहुत ही अच्छे से शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा। बहुत ही हायर प्रोबेबिलिटी शॉर्ट के ट्रेड्स यहाँ पर बनने वाले। तो यहाँ पर लॉन्ग और यहाँ पर शॉर्ट, ये दो ही सेटअप्स मेरे लिए बन रहे। होप कि आपको ये पूरा analysis निफ्टी का समझ में आ गया होगा। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी की तरफ चलते हैं। बैंक निफ्टी में हमने यहाँ पर बात की हुई थी कि बैंक निफ्टी भी गैप अप ओपन होने वाला है और बैंक निफ्टी आज एक अच्छा अपना ऑल टाइम हाई लगा सकता है। बट बात ये रहती है कि ऑल टाइम हाई पे सस्टेन कर पाता है या फिर नहीं कर पाता। आपको यहाँ पर कैंडल देखकर ही पता चल गया होगा कि ये आज यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया, मार्केट ऊपर खुला, देन यहाँ पर यहाँ पर से मार्केट नीचे गिरा। अगेन बायर्स ने मार्केट ट्राई किया कि वो अपना आज के दिन का हाई को ब्रेक करे, बट नहीं कर पाया, सेम लेवल से मार्केट आज गिरा है। तो अगर हम यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो हमने सिंपल क्या डिस्कस किया था कि मार्केट अगर यहाँ पर कोई रिवर्सल पैटर्न बनाता है तो यहाँ पर से हम शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। 5 मिनट टाइम फ्रेम में यहाँ पर बहुत ही अच्छा कंसोलिडेशन हुआ, कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन हुआ, रीटेस्ट हुआ। रीटेस्ट पे मुझे याद है कि एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल भी बनी थी और यहाँ पर मैंने शॉर्ट का ट्रेड भी लिया, यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस गया।
अगेन जब ये कंसोलिडेशन अपसाइड में ब्रेकआउट हुआ तब रिटेस्ट पे मैंने और एक लॉन्ग का ट्रेड लिया। मेरा टारगेट था आज के दिन का हाई, क्योंकि प्राइस ये जो यहाँ पर कैंडल बना रही थी इसे हम रेड एलिफेंट कैंडल बोलते हैं। तो रेड एलिफेंट कैंडल का हाई जो है वो एज ए सप्लाई जोन का काम करता है। जब भी प्राइस वहां पर जाएगा हंड्रेड परसेंट एक सेलिंग आने वाली थी। इसी वजह से मुझे अच्छा रिस्क रिवॉर्ड भी नहीं मिल रहा था, बट एक हायर प्रोबेबिलिटी ट्रेड था, क्योंकि ये ऑल टाइम हाई का लेवल है, प्राइस इसको क्रॉस कर रही है, रिटेस्ट कर रही है। फाइव मिनट टाइम फ्रेम में बहुत ही अच्छा सेटअप बन रहा है, आप चेक कर सकते हो। वहां पर मैंने लॉन्ग लिया, almost one is to one point six का रिस्क रिवॉर्ड मिला, वन इज टू टू का भी नहीं मिला, but one is to one point six but higher probability था, इसी वजह से मैंने लिया और एक अच्छा मेरे लिए यहाँ पर प्रॉफिट्स भी बना। अभी कल हम यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, अगर मैं आपको बताऊं, ये हमारा ऑल टाइम हाई का लेवल है और सिंपल हमें क्या करना है, ये एक जोन मार्क करना है। अगर आप देखोगे मतलब आज के दिन की रेंज मार्क करनी है और इसी रेंज को हमें यहाँ पर ट्रेड करना है। अगर आज के दिन का हाई ब्रेकआउट होता है तो हम यहाँ पर से लॉन्ग जा सकते हैं। अगर आज के दिन का स्विंग लो यहाँ पर से ब्रेकडाउन करता है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं, बट ये लोअर प्रोबेबिलिटी शॉर्ट का ट्रेड होगा। आप यहाँ पर कम क्वांटिटी ट्रेड कीजिएगा, ये हायर प्रोबेबिलिटी लॉन्ग का ट्रेड होगा, क्योंकि वो अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड करेगा प्राइस और ऑल टाइम हाई पे ट्रेड करेगा, प्लस ये एलिफेंट कैंडल का हाई भी ब्रेक कर रहा है, तो इसी वजह से ये एक हायर प्रोबेबिलिटी ट्रेड होगा। इसी वजह से अगर हम लॉन्ग के ट्रेड्स ले रहे हैं तो अच्छी खासी क्वांटिटी हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं, बट यहाँ पर हमें कम क्वांटिटी ट्रेड करनी पड़ेगी। बट जैसे ही प्राइस यहाँ पर 41,500 के नीचे निकलता है तो यहाँ पर से हम अच्छी क्वांटिटी शॉर्ट साइड में प्लान कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये कंसोलिडेशन का रेजिस्टेंस जोन है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि मार्केट रिजेक्शन ले रहा था। अगर प्राइस इस लेवल के नीचे आ रहा है, इसका मतलब प्राइस यहाँ पर से नीचे गिर सकता है। इसी वजह से अगर 41,500 ब्रेकडाउन कर रहा है तो श्योरली हम यहाँ पर से बहुत ही अच्छे शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। यहाँ पर भी एक शॉर्ट बनेगा, यहाँ पर भी एक शॉर्ट बनेगा और यहाँ पर मैं लॉन्ग के ट्रेड्स यहाँ पर प्लान करने वाला हूँ। ठीक है, तो ये पूरी पूरी है हमारी निफ्टी और बैंक निफ्टी की analysis. अभी यहाँ पर से स्टॉक्स के analysis के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया S B I. S B I के अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमने एक यहाँ पर ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के बारे में बात की हुई थी, जिसका यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। तो जैसे ही ब्रेकआउट हुआ तो सिंपल मैंने क्या किया, इसका जो प्रीवियस एक्सट्रीम हाई और लो था, आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्रीवियस एक्सट्रीम हाई ये है और प्रीवियस एक्सट्रीम लो ये है। इसको मैंने फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगा दिया और ये 1.272 और 1.618 ये दो लेवल्स मुझे मिल गए। अगर आप देखोगे एग्जैक्टली जब मार्केट यहाँ पर गिरा था तो वो 1.272 से ही गिरा था। ब्रेकआउट से पहले भी मार्केट ने 1.272 पर यहाँ पर कंसोलिडेशन किया था। इसका मतलब इन लेवल्स को प्राइस बहुत ही अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। और अभी अगर आप देखोगे मार्केट यहाँ पर 1.618 के आसपास आ रहा है, इसी वजह से यहाँ पर एक अच्छी trading अपॉर्चुनिटी हमारे लिए बन सकती है। अगर हम 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो एक बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर मार्केट यहाँ पर बना रहा है। ये हमारा 1.618 का लेवल है। अगर मैं आपको एग्जैक्टली लेवल बताना चाहूँ तो 625 का लेवल आ रहा है। हमें क्या करना है, हमें सिंपल ये जो हाई यहाँ पर बन रहा है इसको मार्क करना है और इस वाले ट्रेंड लाइन को मार्क करना है। अब ये जिस भी डायरेक्शन में ब्रेक होगा, अगर ये अपसाइड में ब्रेकआउट होता है तो हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं, बट 625 पे हमें स्क्वायर ऑफ करना ही पड़ेगा क्योंकि इंपॉर्टेंट लेवल है।
और सिमिलरली अगर ये यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर रहा है तो हम बोल सकते कि ये जो प्राइस ने रिजेक्शन लिया था वो एग्जैक्टली 1.618 का हम एज ए लेवल तो नहीं मान सकते, हमें इसे एज ए जोन कंसिडर करना पड़ेगा। बट यस, अगर ये अपसाइड में ब्रेकआउट हो रहा है तो चांस बन सकता है मार्केट अच्छा बुलिश है, इसी वजह से लॉन्ग के ट्रेड्स हम यहाँ पर मिस नहीं करने वाले। बट अगर ये डाउन साइड में ब्रेकडाउन कर रहा है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं, क्योंकि ये अपने 1.6 मिनट के जोन से रिजेक्ट हो रहा है, यहाँ पर से मार्केट गिर सकता है। इतना ही सिंपल यहाँ पर analysis है। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो हिंदाल्को। अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हिंदाल्को अपने इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन पे आ चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो, थोड़ा सा फोर आवर में चलते हैं ताकि ये ट्रेंड लाइन क्लियरली दिखे। आप ये ट्रेंड लाइन देख सकते हो कि मार्केट ऊपर जा रहा है, ट्रेंड लाइन पे पुल बैक ले रहा है, अगेन ऊपर गया, ट्रेंड लाइन पे पुल बैक लिया, अगेन ऊपर गया, ट्रेंड लाइन पे अभी ट्रेड कर रहा है। तो अगर यहाँ पर से हमें बुलिशनेस दिखती है तो हम बाइंग कर सकते हैं, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हो जाती है तो हम सेलिंग कर सकते हैं। किस तरीके से ट्रेड करना है, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जब ट्रेंड लाइन पे ट्रेड कर रही है तो प्राइस यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा रेंज क्रिएट कर रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये रेंज है। अभी सिंपल, अगर ये अपसाइड में ब्रेकआउट दे रही है तो हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं, अगर ये रेंज डाउन साइड में ब्रेकडाउन कर रही है तो हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। और यही सिंपल दो सेटअप्स यहाँ पर इन स्टॉक्स में बन रहे हैं। ठीक है, तो ये है मेरे स्टॉक्स के analysis और निफ्टी और बैंक निफ्टी के analysis. होप है आपको ये पूरी analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ टेलीग्राम के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.